यात्माल जिले में आरनी शहर के बाबा कंबल पोष दर्गाह में इन दिनों रोजा नाम मजदूर पे सहरा और गरीब लोगों के लिए बड़े पैमाने पर अन्नदान का अज़न जारी है कोरुना संकत में मानो सेवा के अनुठी मिसाल बने दर्गाह ट्रस की काबिल इतारी पहल पर पेश एक रिपोर्ट कहते हैं वली अल्हा के दोस्त होते हैं और दोस्त हर मुश्किल घड़ी में साथ होता है इसी मान्यता को हकीकत में साकार होते हम आर्णी शहर के बाबा कंबल पोश्ट दर्गाह में देख सकते हैं यहां दर्गाह ट्रस की और से पूरी लगन से इंसानियत का साथ निभाने की मिसाल ऐसे वक्त में परवान चड़ रही है जब इसकी जब से ज़ादा जरूरत है कोरोना इस संक्रामग बीमारी की चलते देश भर में जारी लॉकडाउन से आर्णी शहर भी छूच रहा है परिसर के गरिब लोग और महनतकश मजदूरों के हाथों में काम नहीं है वहीं मौले और बाजारों में सन्नाटा होने से फकीर भिक्षुक और बेसाहरा लोगों का हाल बेहाल है नतिजन इन लोगों के लिए दो वक्त की रोटी जुटाना भी बेहत मुश्किल हो रहा है इसी परिशानी के मद्दनजर स्तानिय बाबा कंबल पोश्ट दरगाह ट्रस्ट ने जरूरत मंदों के लिए एक मदद का हाथ आगे बढ़ाया है यहाँ पर दरगाह ट्रस्ट की ओर से बीत तीस मार्च से सोशल डिस्टनसिंग के तहट रोजाना साधिश्ट खाने के पैकेट वितरित किये जा रहे है दरगा परिसर में जरूरत मंदों के लिए जारी ताजिक खाने के वितरन के साथ ही माहे रमजान के मदनजर रोज़िदारों के इफ्तार के लिए यहाँ सुबह आठ बजे से बारा बजे तक पूर पैकेट्स मुहया किया जा रहा है काबिल गौरबात यह है कि यहाँ हर दिन एक हजार से बारा सो जरूरत मनलोग इस पहल का लाव उठा रहे है और सेमाज़ी कुपक्रम टरोषी राबभाविलाजात प्रत्यक आ जावलासे आरनी करान वर संकट आले असल त्यावल। दर्काक्रस्त गी मदत करते परन्तु आज पुर्ण भरतावर या जगावर इजे महामारी चे संकाट आलेला कोरोना चे रुपाने तो या मदे मागील जवड़ पास दीड महीने पासून दोर महीने पासून लोगडाउन सारका विशे धाला कि गोर गरी बनना काम उपलब्द नहीं है महाशा परिशिती तैंचा उदर निर्वाचा प्रश्ण मोठ्या प्रमानात उखल निर्मान जाला या मदे जेकाई एक फुलना खुलाची पकड़ी मनुन दर्गाट्रस्ट खुब मोठ्या प्रमानात इते मज़द परता है बाबा कंबल पोष्ट दर्गा की ट्रस्ट की ओर से यहा रोजाना सुबह के समय शाकाहरी पकवान बनाये जाते है हर दिन यहाँ विभिन नवेंजन बड़े पैमाने पर बनाये जा रहे है इस कान के आगास से लेकर जरूरत मंदों को इसे उपलब कराने तक शहर के कई युवा स्वेच्छा से इसमें हिस्सा लेते है इस दौरान खाना बनाने खाना पैकिंग करने और वीतरन के दौरान हाईजिन यानि साफ सवाई का पूरा ख्याल रखा जाता है इतना ही नहीं दरगा परिसर में जहा जहा लोगों का आना जाना लगा रहता है वहाँ हर जगों को नियमित रूप से सैनिटाइस किया जाता है इसके अलावा स्वेम सेवकों के लिए भी भरपूर पानी और सैनिटाइजर की व्यवस्ता की गई है वैसे तो बाबा कंबल पोश रहमतुला अले की दरगा में अकित मंदों के साथ ही मुसाफिरों बेसहरा बुजर्गों दिव्यंगों को खाना खिलाने का सिलसिला बिते सौ सालों से भी जादा समय से जारी है शहर पर जब भी महापूर सहित कीसी वियन प्राकरूतिक आपदा ने दस्तक दी तब दरगार ट्रस ने हजरत बाबा कंबल पोश रहमतुला अले की खिद्मत खल याने मानो सेवा की विरासत को बखु भी निभाया है और इस विरासत के तहट दरगार ट्रस ने अपनी नीश्वार्त सेवा कोरोना के संकत काल में भी जारे रखी है पूर्णा दरगार ट्रस्ट होता करता है और एक सामाजीक दाइत वो जाननारे लुकान नी दरगार ट्रस्ट ला मदद करने परहत ने कहला परन्तु दरगार ट्रस्ट नी संकत कि आमी सद्याजाब आपती सक्षमा हो आनि हाज जो काई खर्च होता है जरूरत मदो को रोजाना खाना उपलब कराने तक ही दरगार ट्रस्ट संतुष्ट नहीं बलकि हाल ही में ट्रस्ट की ओर से दरगार परिशन में स्थीद, बीजली, लॉन, पार्किंग, पानी, त्याजी सुईदाव से लेस, फंक्षन, हॉल को भी जीले के कोरोना संदिक्द मरीजों को कारंटाइन करने के लिए निशुल करूप से उपलब्द कराया है इस संद्ध में ट्रस्ट ने 12 अपरेल को स्तानिय तहसिलदार को जिलादी कारी के नाम ग्यापन सौपा है काबिल एक और बात है कि दरगार ट्रस्ट की ओर से लॉकडाउन के पहले और दूसरे चरण में जरुरत मंदों को उम्दा खाना उपलब्द करवाया गया है वही अब 17 मई तक चलने वाले लॉकडाउन की 30 रे चरण में भी इस पहल को जारी रखने का नेरने लिया है कुल मिला कर कोरोना संक्रमन के संकट के दोरान बाबा कंबल पोश दरगा ट्रस्ट हरस्तर पर्मानों सेवा की विरासत के अपने दाईत्व को खुबसूरती से निभा रहा है आरनी से इंबी से न्यूस के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट विए वर्सुर्ण की पारे सवार ने हो जो काम सारे सवार ने हो जो काम सारे को मेरे तंबल कराम ले दो सवार ने हो जो काम सारे को मेरे तंबल कराम ले दो हुसूर्ण कंदल को शवाबा धरक पिदी का पयाम ले दो